नमस्कार, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। अपनी ज़िंदगी की खुशहाली और इसकी बेहतरी के लिए हम क्या कुछ नहीं करते हैं। एक छोटा सा प्रयास कि हम थोड़ा सा समय अपने लिए निकालें और अपने बारे में जानने की कोशिश करें। तो स्वास्थ्य सबसे उत्तम निधि है किसी भी मनुष्य के लिए। तो आज इसी विषय पर चर्चा करेंगे और नारी स्वास्थ्य को समझने की कोशिश करेंगे। और हमसे अपने ज्ञान को साझा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नीलिका अम्बेश। तो चलिए आपकी करवाते हैं उनसे मुलाकात। बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर नीलिका हमारे कार्यक्रम में।
Thank you thank you Meenakshi ji.
और नारी की जब चर्चा होती है तो हम चर्चा करते करते एक जो छवि बनती है वो एक सौंदर्य बोध की छवि होती है, ज़िम्मेदारी की छवि होती है और खूब सारे आयाम होते हैं नारी के उस रूप में हम देखते हैं। लेकिन अगर वास्तव में एक डॉक्टर की हैसियत से आप नारी की चर्चा करेंगी तो कैसे और किस रूप में?
नारी की चर्चा करना तो शुरू, जब से बच्ची का जन्म होता है तभी से शुरू हो जाता है।
जी।
उनके पालन पोषण से, पालन पोषण से लेकर के उनकी ग्रोथ और उसके बाद उनके पर्सनल हाइजीन और ये सब देखते हुए हम लोग नारी स्वास्थ्य को चार भागों में डिवाइड कर सकते हैं।
जी।
जो कि बाल्यावस्था से लेकर के प्यूबर्टी तक जाता है, प्यूबर्टी से रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप तक, वहाँ से मीनोपॉज तक, मीनोपॉज से जेरियाट्रिक तक।
जी।
और हर उम्र का अपना एक प्रिवेंटिव एक पहलू है और एक उसका क्यूरेटिव पहलू है।
जी।
तो अगर प्रिवेंटिव में हम लोग जिसके लिए अवेयरनेस ज़रूरी है, अवेयर रहेंगे उसके बारे में तभी हम लोग उसके बारे में उसके विषय में हम लोग सावधानियां बरत पाएंगे।
जी। जी।
बच्चों का तो सभी कोई केयर करता है, चाहे बच्चा बेटा है चाहे बेटी है, सब आजकल के उसमें हम लोग एक दूसरे को अवेयर और अपग्रेड करने के उसमें हम लोगों को दोनों का ही केयर हो रहा है।
जी, बिल्कुल।
लोग शिक्षित भी हैं और हर सरकार के सहयोग से और सब संस्थाओं के सहयोग से सभी बच्चा बच्ची में डिफरेंस हटाने का ये हम लोगों का जो संकल्प है, जो कि हम लोगों को प्रमोट करना है, उसमें बच्चियों का हम लोग केयर कर रहे हैं, पर किन विषयों पे केयर करना है, न्यूट्रिशन पे केयर करना है, इम्यूनाइजेशन पे केयर करना है, जो कि साइंस जो है डे बाय डे डेवलप हो रहा है।
जी। जी।
तो बच्चियों का जो विशेष केयर करने का बात है, बच्चों का भी, लड़कों का भी, क्योंकि जो वैक्सीन अभी नई निकली हैं, जो जो सभी वैक्सीन सभी लगती है, जो जो पीडियाट्रिक एज ग्रुप में लगती है वैक्सीन्स, वो तो बच्चा लड़का लड़की दोनों में लगती है।
जी। जी, जी।
और लड़कियों के लिए अब लड़कों के लिए भी प्रमोट कर रहे हैं सर्वाइकल वैक्सीन, जो सर्वाइकल कैंसर के प्रिवेंशन के लिए जो वैक्सीन यूज़ करते हैं, वो जो ये एडोलेसेंट एज ग्रुप है, जो बच्चियाँ बच्चे भी स्कूल में ये प्रोग्राम लाने का अब ये इस तरीके की पॉलिसीज़ चल रही हैं, ये तो पॉलिसी मेकर्स का काम है, लेकिन वैसे तो प्राइवेटाइजेशन हर चीज़ का है, तो ये वैक्सीन्स फ्रीली अवेलेबल हैं, जो लोग अवेयर हों वो अपने आप को इसका लाभ ले सकते हैं।
जी। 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 जी।
और हम लोग जो बहुत बड़ी बड़ी बीमारियां हैं उससे शुरुआत से ही, बचपन से ही प्रिवेंशन के लिए हम लोग एक कदम बढ़ा सकते हैं।
बिल्कुल, और ये एक अच्छी बात है कि अब वैक्सीनेशन की मदद से न सिर्फ कोविड बल्कि है बहुत समय पहले से ही जो है बहुत सारी बीमारियों पे कंट्रोल किया जा रहा है, जिसमें सर्वाइकल कैंसर एक महत्वपूर्ण विषय है जो है, इस पे और विस्तार से चर्चा करेंगे।
हम्म। अच्छा।
लेकिन अभी जानना चाहेंगे कि जब नारी स्वास्थ्य की बात आती है तो इसकी शुरुआत अगर चिकित्सकीय पहलू से देखी जाए और जागरूकता की ओर से देखी जाए तो शायद टीन एज से मुझे लगता है कि ये चर्चा शुरू हो जाती है।
हम्म। टीनेज एक बदलाव का समय होता है, जिसमें कि बच्चे बच्चों को या बच्चियों को ये भी समझ देना ज़रूरी है कि इस बदलाव में हमें क्या-क्या बदलाव होगा और इन बदलाव का हम कैसे फेस करेंगे उन बदलाव को, जो कि अभी क्योंकि बच्चे हमारे भी टीनेज में हैं, तो हम ये देख रहे हैं कि स्कूल में भी इस चीज़ को इन लोगों ने अपने हाथ में लिया है कि प्यूबर्टी के विषय में, उसके संबंधित ग्रोथ चीज़ों के विषय में, और मतलब जो बच्चे लोग घर में ना समझ पाए या उनको ज़रूरत ही नहीं है, बच्चों को सामूहिक तरीके से इसके बारे में फिल्म्स दिखा करके, एजुकेटिव मटेरियल समझा करके, जब बच्चे लोग मेंस्ट्रुएटिंग मेंस्ट्रुएशन शुरू मेंसेस शुरू होता है लड़कियों का, बच्चियों का, तो कैसे पर्सनल हाइजीन का ध्यान देना है, ये स्कूलिंग बच्चे को बच्चों का ये स्कूल्स की तरफ से बहुत बड़ा मतलब कि योगदान है जो कि ये समझाया जाता है और विषय के बारे में ज़्यादा जानकारियाँ दी जाती हैं, जो शायद अभी कुछ जनरेशन्स पहले ये चीज़ें अवेलेबल नहीं थी।
जी। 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 जी।
तो हम लोग अपने रास्ते पे हैं इन सब चीज़ों को बताने के लिए, पर इसी में और अवेयरनेस और और अपग्रेडेशन की ज़रूरत है बच्चों को घर में भी। और मेन है कि हाइजीन के विषय में जानकारी अभी देने से अब जब वो नेक्स्ट स्टेज में पहुंचेंगे, एक जो रिप्रोडक्टिव इस इस एज ग्रुप से टीनेजर से वो रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप में एंटर करेंगे, जो कि या एक्टिव लाइफ में एंटर करेंगे, तो उसमें उनको ज़्यादा ज़रूरत रहती है अपने पर्सनल हाइजीन, न्यूट्रिशन और वेलबींग के केयर के लिए।
जी।
तो उसके लिए उनको जो है कि जो क्योंकि prevention is always better than cure, तो हम क्योरेटिव चीज़ में जाने के जब कोई दिक्कत होगी तो क्योरेटिव में जाना ज़रूरी है, लेकिन प्रिवेंटिव में अगर करें तो बहुत सारी चीज़ें अवॉइड कर सकते हैं।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। और अगर पर्सनल हाइजीन की बात करें, ख़ास तौर पे महिलाओं के संदर्भ में और टीन एज जो बच्चियाँ होती हैं उनको अभी ट्रेनिंग देने की बहुत ज़रूरत होती है।
हम्म। जी। जी, जी। हुँ। जी, जी।
तो ऐसी स्थिति में जो माहवारी का क्रम शुरू होता है तो उसके बारे में आप गार्जियंस के लिए और उन बच्चियों के लिए क्या सुझाव देंगी?
हुँ। ये एक नेचुरल प्र प्रक्रिया है, ये फिज़ियोलॉजी है।
जी। हम्म हम्म।
तो फिज़ियोलॉजी का हम लोग को नेचुरल तरीके से उसका केयर करना है। उस उन उस उन दिनों के दौरान थोड़ा-सा न्यूट्रिशन और अपग्रेड करना है। अपग्रेड जब माँ उनकी हाँ, अच्छा हाँ, जब माँ इस चीज़ के बारे में जागरूक रहेंगे, जब मदर जागरूक रहेगी तभी बच्चे के बारे में केयर कर सकते हैं।
अच्छा खान पीन करें जो है हाँ।
तो ये दोनों चीज़ों के विषय है हाइजीन के लिए।
जी।
लेकिन बच्चियों को ख़ास तौर पे कि अपने कपड़ों के विषय में, अपने प्रॉपर सैनिटरी नैपकिन्स के चेंज के विषय में, क्योंकि जो कि साइक्लिक जो है पीरियड्स का है इशू, उसमें जो एंड एंड तक में थोड़ा सा लोग लेज़ी हो जाते हैं।
जी। जी।
एक जैसे पैड जो ब्लीडिंग हल्की हो जाती है तो बहुत जल्दी जल्दी फ्रिक्वेंटली नहीं चेंज करते हैं, जो कि चेंज करना ज़रूरी है।
जी।
सोक हुआ है चाहे नहीं सोक हुआ है, उसको चेंज करना ज़रूरी है।
जी। जी।
डे दो दो टाइम तीन टाइम, ताकि जो बॉडी के फ्लूइड्स के अलावा जो पसीने हैं इन सबको भी हाइजीनिकली उसको, जो कि ये लोग समझते नहीं है कि है ना अब तो सोक नहीं हुआ है तो चलो वी कैन कैरी ऑन अगले दिन भी, तो ये रॉन्ग नोशन है और जिसको समझना ज़रूरी है कि ये इसको भी चेंज करना ज़रूरी है।
जी। जी। हम्म हम्म।
अगर आपने कुछ पट्टी लगाई है, गीली हो चाहे ना हो, अगले दिन आपने चेंज करना है, तो वो पट्टी है, वो आप जो आप नैपकिन्स यूज़ कर रहे हैं उसको आपको उसको चेंज करना ही करना है।
जी। जी। जी।
दिन में दो बार तीन बार भी कर सकते हैं।
जी।
और आजकल तो इजीली अवेलेबल नैपकिन्स हैं, एट लो कॉस्ट अवेलेबल हैं, जिसको का यू, जिसका यूज़ होना चाहिए।
जी बिल्कुल।
कपड़े तो एकदम नो होन हाँ।
एक अ, बिल्कुल। और एक समस्या जो आती है टीन एज की, जब पीरियड शुरू होते हैं बच्चियों के, तो बहुत कॉमन ये शिकायत सुनने को मिलती है कि पेट में बहुत दर्द है, तबीयत बहुत ख़राब हो गई, कभी-कभी वॉमिटिंग की टेंडेंसी हो जाती है।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
तो ये क्या नॉर्मल है या इसके लिए किसी डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत है?
जैसे कि हमने बताया कि ये तो फिजियोलॉजी है, तो इसमें अब आप आपके लिए कोई चीज़ नॉर्मल नहीं है, पेन कभी भी नॉर्मल नहीं होता है।
जी। जी। जी।
तो ये डॉक्टर डिसाइड करेगा कि वेदर ये आपका पेन जो है वो नॉर्मल है कि इट कुछ और पैथोलॉजी है उसकी।
जी।
तो उसमें आप हमेशा डॉक्टर का हेल्प ले सकते हैं कि उसको सहने के बजाय उसको, और या अगर कोई रोग ही हो रहा होगा तो उसको बढ़ाने की अपेक्षा अगर आप डॉक्टर की सलाह लेंगे, अगर वो समझेंगे कि हाँ ये नॉर्मल है, आप थोड़ा सा और रिलैक्स हो, आप थोड़ा सा और न्यूट्रिशन अपना बढ़ाएं, थोड़ा सा टॉलरेंस थोड़ा सा आपको चाहिए थोड़ा, ये तो कॉमन समस्या है।
जी। हम्म। जी।
तो उसमें डॉक्टर के हेल्प से अपने को उसके एडवाइस के हिसाब से अपने को रिलैक्स करें कि है ना हमको न्यूट्रिशन बढ़ाना है कि हमें रियली कोई बात प्रॉब्लम है तो उसमें सलाह ले लें उस उसके विषय में, क्योंकि कोई चीज़ अगर हो रही होगी तो वो उसको बढ़ाने में तो हाँ, सही समय में उसका जानकारी हो जाएगा।
जी। बिल्कुल। सही समय पे उसकी जानकारी बिल्कुल।
हुँ।
और उसके बाद जो मेन फ़ेज़ होता है, जो एक समस्या तो नहीं कह सकते एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जो है, जो रिप्रोडक्शन की प्रक्रिया होती है, शादी विवाह के बाद की जो स्टेजेस होती हैं, उनके बारे में चर्चा करना बहुत ज़रूरी है कि वो क्या सही समय है, क्या उम्र होनी चाहिए और किस उम्र तक हम ये प्लान कर सकते हैं।
हुँ। फिर हाँ, हाँ। हुँ। हुँ, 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 हुँ। जी, जी। हुँ, हुँ। बिल्कुल, हाँ। हुँ।
जी।
हुँ। देखिए, नॉर्म्स तो कहते हैं कि उम्र एक निर्धारित होती है जिसमें कि जब से ब, बच्चा पैदा होता है तब से लेकर के जब तक उनका रिप्रोडक्टिव एज में डे बाय डे उनका जो है कि सेल्स का एजिंग होता है, वैसे ही आपके जो रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं उनका भी एजिंग होता है।
जी। जी। जी।
तो वो तो आपकी एज बढ़ती चली जाएगी तो नेचुरली चीज़ें लेस होते चले जाएँगी।
जी।
आपका मेंटल स्टेटस जब बोलेगा कि आपको हाँ अब आप रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप में हैं, बट Then अब आपको कंसीव भी करना है, तो वो उचित एज होती होती है।
जी। जी। हुँ।
और नेचुरली अब 25 से 35 में लोग बोलते हैं, 30 के ऊपर तो एल्डरली हो जाता है, लेकिन क्योंकि आजकल सब बच्चे भी बच्चियाँ भी लड़के लड़कियाँ दोनों चाहते हैं कि एक सेटलमेंट की तरफ रहें जिसमें बच्चों का पालन पोषण कर पाएँ, ऐसे स्टेज में रह करके फिर हम लोगों को अपने फैमिली में एंटर करना चाहिए, फैमिली लाइफ में।
हुँ, हुँ। जी। जी, जी।
तो इट इज़ ऑलवेज गुड कि आप मेंटली भी स्टेबल रहने चाहिए और फिज़िकल फिज़िकली भी स्टेबल रहने चाहिए।
बिल्कुल।
कोई चीज़ का आप बियॉन्ड थर्टी फाइव जाएंगे तो दैट इज़ ऑल्सो आपके लिए प्रॉब्लम होगा, कुछ अन्य समस्याएं फेस करेंगे आप। और अगर बिलो ट्वेंटी फाइव रहेंगे तो अलग समस्याएं फेस करेंगे, अर्ली वाली समस्याएं फेस करेंगे।
जी, जी, बिल्कुल।
तो एक अप्रॉक्सीमेटली twenty five to thirty five के बीच में अगर प्रेगनेंसी प्लान करते हैं तो आप अपने को भी सम, संभालते हुए और आने वाले बच्चे के लिए भी आप अपने को रेडी कर सकते हैं।
बिल्कुल। और एक समस्या और जो बहुत आजकल वो भी कॉमन हो रही है, इनफर्टिलिटी की समस्या, यानी कि बांझपन की समस्या जो है, और कहीं न कहीं इसके लिए अ, हम लोग ही ज़िम्मेदार हैं कि लाइफ़स्टाइल हमारी जो है और डीले मैरिजेस और डीले फैमिली प्लानिंग जो है, तो इन सब के बीच में जो ये समस्या है।
हम्म। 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 जी, जी, जी। जी, जी। अपना लाइफस्टाइल, हाँ, लाइफस्टाइल, हाँ। हाँ। राइट। और अवेयरनेस नहीं है कि जब आपने बोला कि पेन होता है तो उस दौरान कई बार अनियमित पीरियड्स भी होते हैं, इरेगुलर साइकिल्स, जिसके बारे में कि अभी तो बच्चा है, बच्ची है तो नहीं अ, हम लोगों को करेक्शन की ज़रूरत है, लेकिन ये चीज़ आगे जा कर के इनफर्टिलिटी को
जी। जी। प्रमोट कर सकती है, जी।
कॉज, हाँ, कॉज करते हैं।
जी, तो इनफर्टिलिटी का आज के चिकित्सा विज्ञान में मेडिकल साइंस ने बहुत तरक्की की है, क्या उपाय हैं?
तो लाइक एनी अदर, हाँ, like any other disease infertility आपको इरेगुलर साइकिल्स हो रहे हैं या आपको और भी कोई इन्फेक्शंस हो रहे हैं या आपके जैसे बाकी डिजीज़ेज़ है वैसे इनफर्टिलिटी भी है जिसका ट्रीटमेंट है, जो कि अगर हर चीज़ का कॉज खोजा जाए तो उसका ट्रीटमेंट है।
जी। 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 जी।
तो कोई चीज़ जैसे अननोन नहीं है, तो अगर जो चीज़ नोन है उसका ट्रीटमेंट है, आप ट्रीटमेंट में आएंगे सारा चीज़ आपके लिए इजी हो जाएगा।
हम्म हम्म। जी, बिल्कुल।
बस आपको राइट टाइम पे ट्रीटमेंट में आना है। After two years of regular staying together आप अगर फिर भी सोच रहे हैं कि हाँ आप कंसीव नहीं हो पा रहे हैं, तो then उस समय आपको इमीडिएटली, कई बार लोग पाँच साल, सात साल, दस साल बिता देते हैं नेचुरल तरीके से, तो इंस्टेड ऑफ that कि आप दो तीन साल के अंदर असेस कर लेना है कि हाँ अब फैमिली चाहिए होना चाहिए और उसमें ज़्यादा अच्छे से हेल्प कर सकते हैं हम लोग भी, है ना।
ji. जी। जी बिल्कुल। और आजकल आईवीएफ की बात करते हैं, सरोगेट मदर्स की बात करते हैं, दुनिया काफ़ी तरक्की कर चुकी है, बातें काफ़ी एडवांस हो चुकी हैं और अब तो भारत में भी ये सब चीज़ों का प्रचलन काफ़ी बढ़ रहा है।
हम्म। जी। जी जी जी। हाँ। जी बिल्कुल, हाँ।
तो आईवीएफ के बारे में हम कुछ संक्षिप्त में जानना चाहेंगे।
जैसे आईवीएफ जैसे बाकी ट्रीटमेंट है, अगर आप कार्डियक ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो आप स्टेंटिंग कर रहे हैं, एंजियोग्राफी कर रहे हैं and go you go on, जब तक मतलब कि लाइफ की लॉन्गेविटी बढ़ रही है तो सब चीज़ें साइंस भी तरक्की कर रहा है।
जी। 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 हम्म हम्म।
वैसे ही अगर आप प्रेगनेंसी होने चाहिए, इनफर्टिलिटी की बात कर रहे हैं, इनफर्टिलिटी में स्टेजेस होते हैं, जैसे सीढ़ियाँ चढ़ते हैं वैसे स्टेप्स होते हैं, तो नेचुरल तरीका होता है, फिर आई यू आईज़ होते हैं जिसमें कि ये भी एक आर्टिफिशियल रिप्रोडक्टिव टेक्निक ART का एक फर्स्ट स्टेज होता है, फिर आईवीएफ होता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, उसके बाद आके इक्सी होता है जिसमें कि ये एक अलग अलग टेक्निक्स होती हैं।
जी। जी। जी।
तो उसमें टेस्ट ट्यूब बेबी जो कॉमन टर्मिनोलॉजी में बोलते हैं, तो बेबीज़ को या आपके ओवा एंड स्पर्म को बाहर में फर्टिलाइज़ करा करके उसको फिर वोम में डाला जाता है, जिससे कि प्रेगनेंसी, और फिर उसको जैसे कि पौधे को डाल दिया, बीज डाल दिया, उसको ग्रो कराया है, वैसे ग्रो कराना, ये कॉमन लैंग्वेज में बात कॉमन टर्म्स में है।
जी। जी। जी।
अब वोम को हेल्दी रहना चाहिए, तब अगर हेल्दी नहीं है तो सरोगेसी वाली बात आती है, that is the next step.
ji.
हम लोग उस चीज़ को छोड़ नहीं, बाय एक एक इंसान का राइट है कि वो बायोलॉजिकल पेरेंट बनने का, जिसके लिए ये सब प्रक्रियाएं हैं।
जी बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
तो surrogacy is another stage to it, है ना।
बिल्कुल।
तो
और अगर बात करें कैंसर को लेकर के जो है चलते चलते, जो वो बहुत ज़रूरी है एक मैसेज, और उसके लिए क्या हमें सजगता बरतनी चाहिए और किस उम्र के बाद स्पेशली?
ऑन्कोलॉजी, यस, गायनी ऑन्कोलॉजी, हाँ। हम्म। जी। देखिए, कैंसर का is a preventable disease, cancer is a preventable disease, awareness चाहिए उसके लिए, right from breast cancer to cervical cancer to uterine cancers, आपका अवेयरनेस चाहिए।
ji. जी।
ये नहीं कि आप ब्लीड किए जा रहे हैं for two three years and then you are coming up, उसके बाद आ रहे हैं तो ब्लीडिंग का आपको नेचुरली जब डायग्नोसिस बनाएंगे तो दोनों तरफ बात हो सकती है।
जी। जी। और समय अब इशारा कर रहा है कि अपनी बातचीत को यहीं विराम दें, आगे कुछ और आपसे मुलाकात करेंगे, चर्चाएं करेंगे।
आ, सर जी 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 बिल्कुल। हम्म
आज के लिए साथियों इतना ही, और कुछ नई जानकारियों के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात।
हम्म।
तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
नमस्ते।